Hello everyone, welcome to abhipedia. My name is Ankur Sharma. आज हम प्रैक्टिस करेंगे कुछ एमसीक्यूज और हमारा टॉपिक रहेगा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एंड पॉलिसीज। अब एमसीक्यूज जो है जब हम करेंगे तो आपने ध्यान देना है कि पहले जो है क्वेश्चन जो है बहुत अच्छे से पढ़ना है, फिर ऑप्शंस देखनी है और फिर साथ के साथ मैं थोड़ा सा आपको टाइम दूंगा सोचने के लिए, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए। आप कमेंट बॉक्स में जो है वो अपना आंसर्स डालते रहेंगे, साथ साथ क्वेश्चंस करते रहेंगे। तो हम पहले क्वेश्चंस पे, पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। आज के जो क्वेश्चन है हमारा, accounting policies are based upon various. अब नीचे ऑप्शंस है हमारे पास, अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स है ना, कंसेप्ट्स, प्रिंसिपल्स, अकाउंटिंग कन्वेंशंस या ऑल द अबव। देखो भाई किस किस को आता है, जिस जिस को आता है फटाफट से लिख दो कमेंट बॉक्स पे। हाँ जी, करो, ट्राई करो, शाबाश। अकाउंटिंग कंसेप्ट्स, प्रिंसिपल्स, कन्वेंशंस, किन के ऊपर जो है ये अकाउंटिंग पॉलिसीज जो हैं बेस की जाती हैं, फटाफट से बताएंगे। हाँ जी, तो अब हम आगे इसका आंसर देखते हैं। पहले तो देखो क्या होता है, आपने ये समझना है, पॉलिसीज, प्रिंसिपल्स, कन्वेंशंस। जो पॉलिसीज होती हैं वो कंसेप्ट्स, प्रिंसिपल्स, कन्वेंशंस तीनों पर ही बेस्ड होती हैं, ठीक है। चाहे कहीं भी कोई भी पॉलिसी आप बना लो तो उसमें ये तीनों चीजें ही होती है। तो इसका आंसर होगा डी, ठीक है जी। Accounting policies are specific procedures implemented by companies management team that are used to prepare financial statements. These include any accounting method, measurement system और procedures for presenting the disclosures. तो इसके अंदर कन्वेंशंस भी आ जाएंगी, कंसेप्ट्स भी आ जाएंगे आपके और प्रिंसिपल्स भी आ जाएंगे, तीनों ही चीजें आ जाएंगी। चलो जी, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Selecting accounting policies is based upon. अब मुझे अकाउंटिंग पॉलिसी बनानी है, उसकी सिलेक्शन करनी है कि कौन सी पॉलिसी जो है मुझे अडॉप्ट करनी है, कौन सी नहीं करनी है। तो अकाउंटिंग पॉलिसीज जो होती हैं, क्योंकि अकाउंट्स में भी ऑप्शन होते हैं, कई बार आपको क्या होता है, you can, there are to और थ्री मेथड्स, तो उसमें से आपको चूज करना पड़ता है according to your, according to your requirement, ठीक है। तो आपसे यही पूछा है कि अकाउंटिंग पॉलिसीज जो है वो किस पे बेस्ड होती हैं, मटेरियलिटी पे बेस्ड होती हैं, प्रूडेंस पे बेस्ड होती हैं या सब्सटेंस ओवर फॉर्म पे बेस्ड होती हैं। फटाफट से बताओ इसका आंसर क्या होगा, इन तीनों में से क्या होगा, या ये भी हो सकता है ऑल द अबव भी हो सकता है। सोचो, करो, कमेंट बॉक्स में लिखो, ठीक है जी, कि यार ट्राई लिखा ऑप्शन। अब देखो, अब देखते हैं आपने जो लिखा है या आपने जो आपका जो आंसर है आप उसके क्लोज हो, आंसर जो है ठीक है, या आप फर्दर जो हो क्लोज हो आंसर के। अगर ठीक नहीं है तो देखो जी, इसमें प्रूडेंस भी आ गई, मटेरियलिटी भी आ जाए, आ गई, सब्सटेंस ओवर फॉर्म भी आ गया, ये तीनों ही चीजें आ जाएंगी। अकाउंटिंग पॉलिसीज कंसिडर करनी है, मटेरियलिटी भी आएगी। प्रूडेंस का मतलब होता है कि आपको कई बार देखना पड़ता है व्हाट, uh, कि इंटेलिजेंस, जैसे एक प्रूडेंस का एक छोटा सा एग्जांपल ये भी होता है कि हम अगर लॉस है तो उसके लिए पहले से ही जो है अपनी प्रोविजंस बना के रखें, और अगर कोई प्रॉफिट होने की उम्मीद है, एक्सपेक्टेड है, फ्यूचर में एक्सपेक्टेड है हमें कि प्रॉफिट हो जाएगा, तो उसकी, उसको हम जल्दी से खुश ना हो जाएं, वेट करें, जब होगा तब देखेंगे। लेकिन लॉस अगर मुझे लगता है फ्यूचर में होने वाला है तो हम पहले से ही तैयारी करके रखेंगे, तो ये प्रूडेंस होता है। तो ये तीनों ही चीजें जो हैं जोड़ करके आपका ये आंसर बनेगा, ऑप्शन होगा डी। अब फिर आ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, फिर अकाउंटिंग पॉलिसीज पे ही है। Accounting policy should be changed, मतलब हमें अकाउंटिंग पॉलिसी जो है हमें बदलनी चाहिए अपनी, कब, ये पूछा आपसे कि when required by the statute, फिर for compliance with any accounting standard, when the change would, uh, would result in more appropriate presentation of the financial statement, या all the above। तो सारी ऑप्शंस में से आपको चूज करना है ऑप्शन। फटाफट से लिखो कमेंट बॉक्स में क्या आपका ऑप्शन है। साथ के साथ करते रहेंगे क्वेश्चंस, तभी फायदा है सेशन का, है ना। प्रैक्टिस तो तभी होगी, ये नहीं मेरी वेट की आंसर की, खुद दिमाग नहीं लगाया। यूजर ब्रेन, देखो क्या आंसर हो सकता है। ठीक है जी, चलो अब आंसर देखते हैं। आंसर इसका डी। अब मुझे अकाउंटिंग पॉलिसी कब करनी पड़ेगी? जब जरूरत हो, रिक्वायर्ड हो स्टैट्यूट से, ठीक है। और फिर अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है कोई, किसी भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, हमारे 32 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते हैं, अगर कोई भी हमारी अकाउंटिंग पॉलिसी उससे मैच नहीं कर रही है तो भी उसे चेंज करना चाहिए। और अगर हम पॉलिसी को चेंज करते हैं और उसकी वजह से फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है हमारी, जिसमें प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट वगैरह बनाते हैं, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है ज्यादा अप्रोप्रिएट पिक्चर देंगी। तो इन सभी केसेस में अकाउंटिंग पॉलिसी को चेंज करना जरूरी होता है, तो इसलिए हम बोलेंगे इसका आंसर क्या है, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, फटाफट से रीड करो इसको और बताओ क्या आंसर होगा फटाफट से। Which of the following is one of the major consideration, consideration governing the selection and application of accounting policies, इनमें से कौन सा, ठीक है बताओ जल्दी, शाबाश। प्रूडेंस, मटेरियलिटी, अच्छा ये तो रिपीट ही हो गया क्वेश्चन, पहले भी था, पहले भी हमने किया था। चलो इसका तो आंसर आपको सबको पता ही होना चाहिए, जल्दी से बता दो, ये तो क्वेश्चन रिपीट है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, ऑल ऑफ देम आ जाएगा। क्वेश्चन का क्वेश्चन रिपीट है लेकिन जो पूछा है वो थोड़ा अलग तरीके से पूछा हुआ है, ठीक है, तो इसकी लैंग्वेज डिफरेंट है, तो इसका आंसर होगा आपका all of the them, all of them.
डी। अब आ जाए यहाँ पे, different organisations from same industry should select accounting policies. मतलब ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अलग है, इंडस्ट्री जो है वो सेम है। जैसे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में हुंडई, होंडा अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बट इंडस्ट्री सेम है। वैसे ही टेक्सटाइल इंडस्ट्री में अलग-अलग जो है फर्म्स हो सकती हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हो सकती हैं, लेकिन उनका जो एरिया है, इंडस्ट्री है, वो सेम है। तो उनको जो है कैसे as per provisions of company act, as per auditing and assurance standards, on uniform basis from, from one concern to another and from one accounting period to another, और एज पर कन्वीनियंस। तो ये सोचना है आपको इसमें। अब बताओ भी आंसर क्या है इसका, ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा, क्या आंसर होगा? हाँ जी, किया सबने, किया ट्राई। तो अब आपको समझना, देखो एज पर कन्वीनियंस तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, एज पर, अच्छा अब इनमें से कुछ हो सकता है, इन तीनों में से ये तो हो नहीं सकता। कन्वीनियंस मतलब अपनी मर्जी से थोड़ा ना रख लेंगे, ठीक है, कुछ तो एक, तो जो हम अकाउंटिंग पॉलिसी, जो आपका आपने पॉलिसीज डिसाइड करनी होती है तो कैसे होते हैं, एक तो यूनिफॉर्म बेसिस होनी चाहिए, ये आपने ध्यान रखना है, from one concern to another and from one accounting period to another accounting period, मतलब बार बार यूनिफॉर्म बेसिस होना चाहिए। एक मतलब एक अकाउंटिंग ईयर दूसरा अकाउंटिंग, ये नहीं एक अकाउंटिंग ईयर में पॉलिसी कुछ बनाई, दूसरे में चेंज कर दी, तीसरे में कुछ और ले ली, ऐसा नहीं कर सकते, आपको सेम रखनी पड़ेगी पॉलिसी, ठीक है। तो अब इसका आंसर है आपका सी, ठीक है, यूनिफॉर्म बेसिस वाला ही आपका आंसर है। पाँच क्वेश्चन आपने किए, आपको पता लग गया होगा कौन सा क्वेश्चन कि, कितने आपको क्वेश्चन आते हैं और आप कितना आंसर के क्लोज हैं। तो ऐसे ही आगे प्रैक्टिस करते रहेंगे, ठीक है, ऑनेस्टली प्रैक्टिस करेंगे तो फिर ये नहीं कि मेरी वेट करते रहे, मैं आंसर बताऊंगा तो हाँ हाँ ठीक है अब हमें आता है, ठीक है। तो अपना थोड़ा सा माइंड भी यूज करेंगे। अब accounting policy which is the, which is an example of accounting policy, एक दो तीन, रियलाइजेशन, मटेरियलिटी, डुअल एस्पेक्ट और वैल्यूएशन ऑफ फिक्स्ड एसेट, इनमें से कौन सा जो है वो अकाउंटिंग पॉलिसी है, ये आपको बताना है। सोचो फटाफट से, लिखो ऑप्शन कमेंट बॉक्स पे, करेंगे शाबाश, ध्यान से पढ़ेंगे ऑप्शंस को, ठीक है, सोचेंगे कि ये क्या है रियलाइजेशन, ये, ये ड्यूअल एस्पेक्ट, ये क्या होते हैं, और ये वैल्यूएशन ऑफ फिक्स, इनमें से ऑड वन आउट भी कर सकते हो आप, ऐसा भी हो जाता है कई बार, ठीक है। तो बड़े जो एमसीक्यूज होते हैं उसको बड़े ध्यान से आपको रीड करना होता है। चलो अब इसका आंसर देखते हैं।
ठीक है, वैल्यूएशन ऑफ फिक्स्ड एसेट। अब अच्छा बाकी क्यों नहीं है? बिकॉज, बिकॉज ये तीनों जो हैं ये अकाउंटिंग जो है कन्वेंशंस होती हैं या अजम्पशंस होती हैं। तो इसमें वैल्यूएशन ऑफ फिक्स्ड एसेट जो है कैसे करनी है, ये एक अकाउंटिंग पॉलिसी का, का एग्जाम्पल है। अब हम आएंगे सेवेंथ क्वेश्चन पे। Which of the following should be considered while selecting and applying accounting policies? अब इनमें से कौन सा है जो हमें अकाउंटिंग पॉलिसी को सिलेक्ट और अप्लाई करने के लिए हमें यूज करना है। अब इसमें जो शुरू के क्वेश्चंस थे उनमें उनको थोड़ा सा ध्यान में देखो, उनमें उन, उन, उनमें और इनमें याद करो जरा, उनमें और इनमें कुछ कॉमन है तो उस हिसाब से भी आप आंसर, आंसर मिल जाएगा आपको, बहुत ईजी है। तो शुरू में हमने सारे यही किए थे कि कौन सी जो है, कौन से जो, अ, ऑप्शंस हैं वो क्या हैं आपके अकाउंटिंग पॉलिसीज को डिसाइड सिलेक्ट करने के लिए हमें यूज करने चाहिए शुरू के क्वेश्चन में। अगर आपको याद है तो फटाफट से इजी से जो है आप इसको बता, बता पाओगे। ठीक है, कर लिया सबने, किया अटेम्प्ट? चलो जी आंसर देखते हैं इसका। अगर आप वापस जाओगे देखो क्वेश्चंस में, हम शुरू के क्वेश्चंस में जाएं जिसमें ऑल द अबव हमारी ऑप्शन थे, देखो उसमें से सिर्फ यही आपका मैच हो रहा है, है ना, सब्सटेंस ओवर फॉर्म पहले था, तो अगर आपको पहले वाला याद होता तो आप इसको, इसका जो है आंसर इजीली दे सकते हो। ठीक है, सिर्फ यही है जो वहां पे था। ये तीनों जो हैं ये फिर आपकी क्या होती हैं, ये कन्वेंशंस होती हैं। और सॉल्वेंसी का मतलब ये होता है कि फर्म जो है अपनी डेट्स जो उसने लोन ले रखा है उसको पे कर पाएगी या नहीं, वो सॉल्वेंसी होता है। ठीक है जी, तो ये आपका आंसर हो गया इसका। फिर आ जाए एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन आपका क्या बोलता है, as per accounting standard 1, A S means accounting standard, the effect of any change in accounting policy on the value of any item in final account should be. कहता है अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 कहता है कि अगर, अगर आप अकाउंटिंग पॉलिसी जो है वो चेंज करते हो और उसकी वजह से फाइनल अकाउंट्स जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट होती है आपकी, जो ट्रेडिंग अकाउंट होता है और बैलेंस शीट होती है, उसमें अगर है ना, उसके अकॉर्डिंग मतलब उसमें अगर कोई क्या हो रहा हो, वैल्यू में फर्क पड़ रहा हो उनमें स्टेटमेंट्स के अंदर, तो क्या करना चाहिए, इग्नोर कर देना चाहिए, डिस्काउंट कर देना चाहिए, मतलब उसके लिए कुछ थोड़ी बहुत प्रोविजन कर लेनी चाहिए, या डायरेक्टर को बताना चाहिए, या डायरेक्टर को बताना चाहिए। देखो ये तो इंटरनल मैटर्स हैं, these three are internal matters. ये क्या है, also be disclosed, disclosed means बताना चाहिए किसको, सबको, क्योंकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आप डाल दोगे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट कोई भी देख सकता है, पब्लिक में कुछ कोई भी बंदा देख सकता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को। तो बताओ भाई इसमें से कौन सी ऑप्शन होनी चाहिए आपके अकॉर्डिंग। हाँ जी, किया अटेम्प्ट, चलो अब इसका आंसर देखते हैं। D, D means it should be disclosed. क्यों, मैंने आपको स्पेशली बताया था ये इंटरनल मैटर है, ठीक है। और इंटरनल, ये तो इंटरनली हो रहा है, मैनेजर को बता दिया, कुछ एडजस्टमेंट कर दी, इग्नोर कर दिया, पर क्या बोलते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या कहता है? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहता है कि अगर ऐसा कुछ है जिसकी वजह से कुछ चेंज आ रहा है आपकी वैल्यू में, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर, तो उसको बताना है आपने, ये बोलता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, तो ध्यान रखना है इस बात का। वन। अब फिर accounting standard one, disclosure should be made, कहता है जो डिस्क्लोजर है it should be made in relevant places, at one place, in profit and loss, in balance sheet. कि ये जो डिस्क्लोजर करना है, जो भी हमने डिस्क्लोजर की बात करी ना, अगर कुछ चेंज आ रहा है तो डिस्क्लोजर करना चाहिए, तो किसी भी तरह का डिस्क्लोजर करना है तो कहां करना है? बैलेंस शीट में करना है, इसमें करना है, इसमें करना है, इसमें करना है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन के अकॉर्डिंग। बताओ जी फटाफट बताओ, शाबाश, किस किसने जल्दी करेंगे, शाबाश। चलो जी आंसर देखते हैं। बी, कहां बताना है? एक ही जगह पे बताना है, बार बार नहीं बताना, हर जगह नहीं, रेलिवेंट प्लेसेस तो कई होती है अकाउंट्स में, ठीक है, तो you have to disclose it once at one place. Next आ जाएं, एज पर अकाउंट, फिर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन आ गया, fundamental accounting assumption should be, कहता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन के हिसाब से fundamental accounting assumption should be always be disclosed, be disclosed in the notes to the, uh, to the accounts, be disclosed if not followed, be disclosed in auditors report. कि कहां पे, कहां पे हमें डिस्क्लोज करना है, कि हर बार डिस्क्लोज करना है, always to be disclosed, disclose मतलब ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है हमारा, जो फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशन है जिसके बेस पे हम अकाउंटिंग करते हैं, वो हमें किसको हमेशा बतानी है, सिर्फ अकाउंट्स में नोट्स मेंशन कर देने हैं थोड़े से, या तब डिस्क्लोज करनी है जब फॉलो नहीं करी, या ऑडिटर की रिपोर्ट में आनी चाहिए। बताओ जी जल्दी ऑप्शन फटाफट से। आई होप क्वेश्चन समझ आ गया होगा सबको। ठीक है जी, तो आंसर डिस्कस करते हैं। आंसर है इसका सी। अब ये इंपॉर्टेंट है, कहता है कि हर बार बताने की जरूरत नहीं है, आपकी अजम्पशन है, आप फॉलो कर रहे हो, बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। नोट्स में बताने, बताना नहीं है अकाउंटेंट को। कब बताने की जरूरत है? जब आपने क्या किया, जब आपने उसको फॉलो नहीं किया तो बताना पड़ेगा, अदरवाइज कोई चक्कर नहीं है, ठीक है, अदरवाइज और कोई ऑप्शन नहीं। तो इसका आंसर हो गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ, फटाफट से रीड करेंगे, फटाफट से अटेम्प्ट करेंगे, फटाफट से आंसर बताएंगे, जल्दी जल्दी करेंगे, शाबाश। पर जल्दी जल्दी का मतलब ये नहीं है, कई बार पेपर में भी जल्दी होती है, इसका मतलब ये नहीं पढ़ना नहीं ध्यान से, क्वेश्चन हमेशा ध्यान से ही पढ़ना है, ठीक है, वरना गलत हो जाएगा, एक नंबर तो जाएगा ही, नेगेटिव भी हो सकता है। तो ABC company should select accounting policies which enables it to show appropriate profit और loss, present true and fair value of of its statement of affairs and profit profit or loss, calculate the correct current amount of cash in hand, pay proper amount of various dues. देखो ये बेसिक है अकाउंटिंग के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, तो अभी तो एक जो है स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग बताओ हमें क्या करना चाहिए। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थोड़े मतलब ज्यादा डिटेल में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तो नहीं चाहिए होते हैं, बट ये बेसिक से थोड़े हमें पता होना चाहिए नॉर्मली, ठीक है, बेसिक अकाउंटिंग रूल्स पता होना चाहिए। बताओ जी क्या होगा आंसर? ठीक है, इसका आंसर होना चाहिए बी, बी इसका आंसर होना चाहिए। क्यों? जो ये हमें पॉलिसी कौन सी अडॉप्ट करनी है ताकि हम ट्रू एंड फेयर व्यू दे पाए, किसका? अपने प्रॉफिट एंड लॉस का, और जिस तरह हम काम करते हैं, स्टेट ऑफ अफेयर्स हैं, जितना हमारा जो फाइनेंशियल पोजीशन है उसका ट्रू एंड फेयर वैल्यू हमें देनी है पब्लिक को, ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर था बी। अब चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, रीड करो फटाफट से। कहता है a note to final account, final account statement है। नोट क्या होता है? कुछ जैसे हमने अभी बोला ना डिस्क्लोज करते हैं, तो ये एक डिस्क्लोजर दिया हुआ है। क्या डिस्क्लोजर दिया हुआ है? Leave encashment and export incentives are accounted for only when actually paid. ये डिस्क्लोजर दिया हुआ है। क्या बोला उसने? लीव एनकैशमेंट होती है जब छुट्टियां जो होती हैं वो, वो पेड होती है ना कि छुट्टियां, तो लीव एनकैशमेंट मतलब जब ये लीव एनकैशमेंट जो है एम्प्लॉई जो है आप एम्प्लॉई को आप पे करते हो, है ना, पे करनी होती है। तो ये क्या कह रहा है कि एक्सपोर्ट का इंसेंटिव मिला कोई या लीव इनकैशमेंट हुई, तो हमें कब अकाउंट करनी है? Only for only when actually paid, जब उसकी एक्चुअली पेमेंट हुई है तब पे करनी है। तो वो इनमें से है ना, दिस डिस्क्लोजर किस रिस्पेक्ट में किया हमने, इस मनी मेजरमेंट कंसेप्ट के अकॉर्डिंग किया, कॉस्ट कंसेप्ट के किया, कंसिस्टेंसी के किया, या fundamental accounting assumption of accrual, किसके अकॉर्डिंग किया ये डिस्क्लोजर? बताओ जी जल्दी ऑप्शन फटाफट से बताओ। अब इसका आंसर आपका क्या होगा? इसका आंसर होगा, होना चाहिए आपका डी, अक्रूवल कंसेप्ट, क्योंकि accrual concept, assumption of accrual, accrual concept है। हम फॉलो करते हैं अक्रूवल कंसेप्ट है ना नॉर्मली। वो क्या कहता है कि चाहे आपने पे किया नहीं किया, जिस साल का इनकम है, जिस साल की एक्सपेंस है, उसको उसी साल में नोट करते हैं, whether you have paid whether you have not paid. अब हम उस अजम्पशन को, जो अक्रूवल कंसेप्ट है, उसको हम क्या कर रहे हैं, उसको हम फॉलो नहीं कर रहे हैं। हमने बोल दिया लीव एनकैशमेंट एक्सपोर्ट इंसेंटिव जो है हम तभी रिकॉर्ड करेंगे जब वो एक्चुअली पे होगा। तो इस कंसेप्ट को हम जो है फॉलो नहीं कर रहे हैं, फॉलो नहीं कर रहे हैं इसलिए डिस्क्लोजर दे दिया, जरूरी था ये। ठीक है जी, नेक्स्ट आ जाएं। तो आगे चले गए हम लगता है ज्यादा, एक सेकंड एक सेकंड, एक मिनट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा थर्टींथ क्वेश्चन है, dash refers to specific accounting principles, methods of applying these principles adopted by enterprise in preparation and presentation of financial statement. इनमें से कौन सा है? Accounting standard, concept, principle, policies, एक ही है। अब ऑल the ऑल द अबव ही ऐसा तो ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास, तो एक ही चूज करना पड़ेगा। चूज करो फटाफट से। अभी तक जो हमने क्वेश्चंस किए अगर वो आपके माइंड में है तो आपको इसका आंसर भी पता होना चाहिए। इसकी डेफिनेशन, मतलब ये डेफिनेशन हमारे पहले भी आई थी, करवाई थी मैंने शायद पहले क्वेश्चन में या दूसरे या तीसरे किसी में भी। देखो आपको ध्यान आता है तो लिखो कमेंट बॉक्स में आंसर लिखो, शाबाश। देखो चलो जी, इसका आंसर होगा डी, अकाउंटिंग पॉलिसीज। अब देखो ये, ये इसके लिए ना आपको थोड़ी सी डेफिनेशंस का आइडिया होना चाहिए कि इसकी डेफिनेशन क्या होती है, इसकी डेफिनेशन क्या होती है, ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए प्रिंसिपल्स की डेफिनेशंस क्या होती है। और अगर आपको डेफिनेशन क्लियर होगी तो फिर वो इजीली है। वैसे इधर तो हम क्योंकि अकाउंटिंग पॉलिसी का ही क्वेश्चन कर रहे थे तो बार बार चीज़ें रिपीट हो रही थी, तो अभी तक आते आते आपको पता लग गया। लेकिन अगर ये एक ही क्वेश्चन आएगा पूरे जो पेपर में, अगर एक ही क्वेश्चन आएगा तो फिर इसको गेस आउट करना मुश्किल हो जाएगा, तो इसलिए डेफिनेशंस का आपको आइडिया होना चाहिए। अब आ जाए आपका नेक्स्ट जो है फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, है ना। तो अब फोर्टीन क्वेश्चन कहता है some time a wrong और inappropriate treatment is adopted for items in balance sheet. मतलब बैलेंस शीट जब हम बनाते हैं उसमें कई बार हम रॉन्ग या रॉन्ग ट्रीटमेंट कर देते हैं या इनअप्रोप्रिएट कर देते हैं, मतलब जो एक्चुअल में होनी नहीं चाहिए बट हम कर देते हैं, थोड़ी बहुत इधर उधर एडजस्टमेंट सारे कर देते हैं ना। तो फिर क्या करेंगे उसको, उसकी प्रॉपर एडजस्टमेंट करें। कहता फिर प्रॉफिट एंड लॉस या बैलेंस शीट में कर दी इनप्रॉपर, आपने प्रॉफिट एंड लॉस में कर दी या किसी और स्टेटमेंट कर दी, तो उसको करें क्या, उसका करें क्या? Then it requires proper adjustment, window dressing, disclosure of such treatment, disclosure और ऑडिटर्स रिपोर्ट ऑन इट, कि ऑडिटर उसमें रिपोर्ट बना दे। बताओ जी जल्दी से। वैसे अब, अब तक आपको ये पता लग जाना चाहिए इसका आंसर। इनमें से कौन सी चीज आपके लिए नहीं है, शायद विंडो ड्रेसिंग जो है आपने नहीं पता पड़ा होगा, तो अभी पहले आप एक बार अटेम्प्ट करो, फिर मैं बताता हूँ विंडो ड्रेसिंग भी क्या होती है। ठीक है जी, हो गया, ठीक है। इसका आंसर तो होगा ये सी, चेक कर लेते हैं। देखो अब आंसर है सी, डिस्क्लोजर ऑफ ट्रीटमेंट। किया था ना हमने बार बार किया पीछे भी कि अगर कुछ गलती गलत फॉलो कर लिया या कुछ अगर, अगर आप जो है नॉर्मल से हटके कुछ कर रहे हो तो उसको डिस्क्लोज कर दो, तो डिस्क्लोजर कर दिया। अब विंडो ड्रेसिंग आपको नहीं पता, विंडो ड्रेसिंग का मतलब होता है उसको लीपा पोती करना। विंडो ड्रेसिंग का मतलब होता है जो है वो नहीं दिखाना, है ना। फॉर एग्जाम्पल हमारे जो आप थर्टी फर्स्ट को जो हमारी मार्च को मार्च से पहले 28 मार्च को किसी को पेमेंट करनी थी हमने, है ना, और इस मार्च थर्टी फर्स्ट मार्च को अकाउंट्स बनते हैं, तो हमने बंदे को बोला आपको ना हम फर्स्ट अप्रैल में कर देंगे। तो ये एक विंडो ड्रेसिंग का एग्जाम्पल है। कैसे हमने क्या किया, पेमेंट तो होनी थी, अब देखो चार दिन में क्या फर्क पड़ जाएगा, लेकिन अकाउंटिंग ईयर बदल गया, नया अकाउंटिंग ईयर फाइनेंशियल ईयर बदल गया, accounting year financial year normally same ही होता है ज्यादातर फर्म्स का। तो अकाउंटिंग ईयर जब बदल गया तो थर्टी फर्स्ट मार्च को हमारे पास जितनी भी पेमेंट, मान लो हमने उसको तीस लाख की पेमेंट करनी थी उनको बंदों को, है ना, तो इतने तीस लाख जो है वो थर्टी फर्स्ट मार्च को कैश इन हैंड हमारे पास पड़ा रहेगा। अदरवाइज अगर आप पहले एंट्री करते तो चला जाता, एक अप्रैल को या दो अप्रैल को भी चला ही जाएगा, ठीक है। तो ऐसी कुछ एडजस्टमेंट्स को बोलते हैं विंडो ड्रेसिंग, यानी कि लिपा पोती, जो है नहीं वो दिखा देना, ट्रू एंड फेयर पिक्चर थोड़ा सा नहीं देना। तो विंडो ड्रेसिंग करते हैं, मतलब इट इज नॉट इस लीगल इलीगल नहीं है, बट एक्चुअल में मतलब इसको अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। जो हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहते हैं तो ये हमें करना नहीं चाहिए, बट हम नॉर्मली ऐसे कर देते हैं। आपने देखा होगा एक बार आप कॉल्स कॉल्स आती हैं आपको, सर थर्टी फर्स्ट से पहले लोन करा लो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। वो भी क्या है, लोन तो उस उस मंथ भी हो सकता है, अगले मंथ भी हो जाएगा, तीन चार दिन में क्या फर्क पड़ जाएगा, लेकिन उनका टारगेट उस मंथ का अचीव हो जाता है, इसलिए आपको वो ऐसा ऑफर कर देते हैं। तो ऐसी चीजों को बोलते हैं विंडो ड्रेसिंग। इसका आंसर है सी, ठीक है। अब ऐसा I hope you like this practice session, MCQ practice session, और ऐसे सेशन होते रहेंगे and hope you will join in future also.